Hello friends, welcome back to our channel. मैं हूं आपका दोस्त प्रांशु और आज मैं जो ये वीडियो लेकर आया हूं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि canva में डिज़ाइन कैसे करें। तो मेरे पास काफ़ी सब्सक्राइबर्स के कमेंट आते हैं कि सर canva में मग कैसे बनाते हैं। तो आज मैं कुछ सिंपल स्टेप्स बताऊंगा, इसके थ्रू आप canva पे मग डिज़ाइन काफ़ी अच्छे तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं जब आप canva ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से ये आपका सेटअप आएगा। तो यहाँ आपको लॉगिन कर लेना, तो मैं लॉगिन कर चुका हूँ पहले ही। और जो मैं canva यूज़ करता हूँ ये फ्री वाला canva यूज़ करता हूँ, तो ज़रूरी नहीं है कि आप पेड वाला ही यूज़ करें। तो ये फ्री canva है। तो चलिए शुरू करते हैं। कस्टमाइज साइज़, सबसे पहले आपको यहाँ क्लिक करना है। तो जो स्टेप्स मैं कर रहा हूँ सेम आप वही स्टेप करके सेम डिज़ाइन बना सकते हैं। यहाँ पिक्सल्स पे क्लिक करने के बाद एम एम पे क्लिक करना है और एम एम पे क्लिक करने के बाद जो विड्थ रहता है हमारे कप का 209 ये रखना है और जो हाइट रहता है 96 ये रखना है। तो पहला स्टेप हमने कर दिया जो होता है मेन साइज़। canva में एक चीज़ सबसे बेस्ट ये है कि आपको जो डिज़ाइंस हैं ये ऑलरेडी ऑटोमेटिकली बनी हुई मिलती हैं, तो आप इन्हीं में कुछ छोटे से सिंपल एडिटिंग करके डिज़ाइन बना सकते हैं। तो जिस पर आप देख रहे हैं ये प्रो लिखा है तो ये पेड है, तो हम पेड यूज़ नहीं करेंगे, हम फ्री वाले यूज़ करेंगे। और अगर आप चाहें तो अपना खुद का डिज़ाइन बना सकते हैं। तो मैं ऐसा करता हूँ कि अपना खुद का डिज़ाइन बनाता हूँ। सबसे पहले मैं बैकग्राउंड का कलर ले लेता हूँ। तो बैकग्राउंड कलर हम ले लेते हैं कोई सा भी, चलिए पिंक लेते हैं। पिंक लेने के बाद ये देखिए यहाँ आपको दिख रहा होगा एलिमेंट, एलिमेंट पे क्लिक करना है। अब हम लेंगे कॉर्नर फ्लावर, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ कॉर्नर फ्लावर। तो यहाँ वाटर फ्लावर भी लिख सकते हैं। तो कॉर्नर फ्लावर लिखने के बाद कुछ इस प्रकार से ये आपका सेटअप आएगा। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको ग्राफिक पे क्लिक कर देना, जिससे कि ये क्या है पीएनजी, तो यहाँ आपको पीएनजी इमेजेस मिल सकती है। तो कुछ इस प्रकार से ये सारी चीज़ें आपके सामने आ गई है, जैसे ये फ्लावर, ये फ्री फ्लावर है, बाकी के जिस पर ये प्रो लिखा है ये सब आपके पेड हैं। तो हम फ्री वाली फ्लावर यूज़ करेंगे। तो फ्री वाले कैसे यूज़ करने वो भी मैं आपको बताऊंगा अभी। तो सबसे पहले हम फ्लावर सेलेक्ट कर लेते हैं, कौन सा फ्लावर हमें लगाना है। तो कोई सा भी फ्लावर हम ले सकते हैं। हाँ, जैसे कि मैं यही फ्लावर ले लेता हूँ। तो यहाँ डिज़ाइन बनाने में कि जो फ्लावर्स होते हैं या कुछ भी लें वो वाटर कलर आता है, तो लुक थोड़ा सा और अच्छा आ जाता है। तो इसको हमने ले लिया। इसी पर ये देखिए प्लस, इसका मतलब है डुप्लीकेट, तो हम इसको डबल कर लेंगे और इसको रोटेट करके दूसरी तरफ लगा देंगे। तो पहला छोटा सा सेटअप कंप्लीट हो गया। तो यहाँ थोड़ा सा हमारे कप के डिज़ाइन का लुक आ गया है। अब सेकंड चीज़ है कि अगर हम फ़ोटो लगाते हैं तो वो कैसे लगाएं। तो फ़ोटो के लिए आप क्या करेंगे, आपको लिख देना है स्क्वायर। तो स्क्वायर लिखने पर तो आप देख सकते हैं थोड़ा नेटवर्क स्लो था इसलिए ये आ रहा था। और यहाँ आप देख सकते हैं अगर नहीं दिखाई देता है तो यहाँ से आप कोई भी कलर इसका चेंज कर सकते हैं। तो मैं अंडो कर देता हूँ। यहाँ थोड़ा सा मैं फ़ोटो के अकॉर्डिंग इसको जूम कर देते हैं। तो मैं जो ये डिज़ाइन बना रहा हूँ ये दो फ़ोटोज़ का बना रहा हूँ और एनिवर्सरी डिज़ाइन बना रहा हूँ। तो इसको ही हम दोबारा से कॉपी करेंगे, इसके अकॉर्डिंग मिडिल करेंगे और इसको हम साइड में ले जाएंगे।
तो अभी आप देख रहे हैं कि फ्लावर के ऊपर आ रहा है, तो इसको अंदर के लिए क्या करेंगे, फ्लावर पे क्लिक करा, राइट क्लिक करा माउस का, लेयर में गए, अब ब्रिंग फॉरवर्ड, ये आ गया ऊपर। इसी प्रकार से इस फ्लावर के साथ करना है, लेयर में गए, ब्रिंग फॉरवर्ड, तो ये भी ऊपर आ गया है। पहले स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया। सेकंड स्टेप है कि थोड़ा सा भी हमें ज़्यादा लुक अच्छा नहीं आ रहा तो और इसको अट्रैक्टिव कैसे करें, तो यहाँ लिखते हैं anniversary design, A double N I V E R S A R Y. तो ये लिखने के बाद इस प्रकार से ये सारी चीज़ें आएंगी। ग्राफ में क्लिक करने से यही कि आपके सारे पी एन जीस आ जाते हैं। तो यहाँ आपको अपने अकॉर्डिंग जो भी पी एन जी है वो आपको ले लेना है। तो पी एन जी ज़्यादातर तो इसमें पेड़ हैं, जो फ्री होंगे हम वही लेंगे क्योंकि हम फ्री डिज़ाइन बना रहे हैं। तो यहाँ मैंने भी एक डिज़ाइन देखा था, ये रहा डिज़ाइन हमें मिल गया हैप्पी एनिवर्सरी। तो कलर ये ब्लैक है तो ब्लैक को हम कर देंगे रेड या फिर वाइट, पिंक तो इसमें दिखेगा नहीं, तो यहाँ हम इसको वाइट कर देते हैं। ये हो गया वाइट। अभी भी अच्छा नहीं लग रहा तो और भी हम चीज़ें इसमें ऐड करेंगे। फॉर एन एग्जांपल डेकोर, डेकोरेशन, ये आपका सर्च में आ गया। तो यहाँ से भी हम ग्राफिक पे क्लिक करा, यहाँ से भी हम कुछ चीज़ें लेंगे। ये फ्लावर्स जैसे हमने ले लिए तो फ्लावर कुछ यहाँ लगा दिया हमने और कुछ फ्लावर्स यहाँ लगा दिए। तो ये जो मैं अभी डिज़ाइन बना रहा हूँ ये सिंपल डिज़ाइन बना रहा हूँ। अगर आपको आगे और भी अच्छी डिज़ाइन सीखनी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाकी का आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कि मोर डिज़ाइंस अबाउट canva, तो वहाँ मैं आपके लिए और डिज़ाइंस भी ला दूंगा। तो इसी प्रकार से हम स्टार भी ले लेते हैं। तो ये स्टार इसके अंदर चला गया, तो प्रोसेस भी मैं आपको बताऊंगा। इसको थोड़ा सा हम छोटा कर लेंगे, इसको भी डुप्लीकेट कर देते हैं और ये इधर लगा देते हैं। तो ऐसे करके हम डुप्लीकेट करते जाते हैं, ये ऑटोमेटिकली जा रहा है तो इसको यहाँ लगा देंगे। ये दिल भी हम लगा देते हैं इधर। इनको थोड़ा सा छोटा करेंगे और इनका जो कलर है वो हम करेंगे रेड। तो इनको भी डुप्लीकेट कर देंगे जिससे कि थोड़ा सा और अच्छा लुक आ जाए। कुछ दिल का हम कैपेसिटी थोड़ा कम करेंगे जिससे कि, आ, देखने में भी ये अच्छा लगे हमको। तो आप देख रहे हैं कि इतना डिज़ाइन आ गया। अब हम इसमें लगाएंगे फ़ोटोज़। तो फ़ोटोज़ मैं अभी नॉर्मली कुछ फ़ोटोज़ होंगे तो वो इसमें लगा देता हूँ। बाकी का जो फ़ोटो आपके कस्टमर सेंड करेंगे तो वो आप लगा सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि canva में फ़ोटो कैसे अपलोड करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं अपलोड फ़ोटो पे क्लिक करना है। अपलोड फ़ोटो पे क्लिक करने के बाद आपके जिस भी फोल्डर में फ़ोटो है उस फ़ोटो को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं ये दो फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ, एक ये फ़ोटो हो गया और एक ये वाला हो गया। इन दोनों को मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो ये फ़ोटोज़ मेरे यहाँ अपलोड हो रहे हैं।
थोड़ा सा नेटवर्क इशू की वजह से ये नहीं आ रहा है। तो एक फ़ोटो मेरा आ गया, तो आप देख सकते हैं मैं इस फ़ोटो को इसके अंदर कैसे लगाना है, सिर्फ फ़ोटो को पकड़ा और इसको इसके ऊपर ले गया, तो आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक canva ने इसमें कर लिया है। तो ये बहुत ही सिंपल स्टेप और फ्री डिज़ाइन है जो आप canva में कर सकते हैं। और ये मान लीजिए फ़ोटो, लेकिन photoshop से काफ़ी ये इजी होता है अगर आप बिगिनर हैं, नए हैं इस बिज़नेस में। तो जब आप photoshop सीख जाएंगे तो photoshop आपका बेस्ट है ही। तो इस प्रकार से देखिए आपका डिज़ाइन रेडी हो गया। अब इसको प्रिंट कमांड देने के लिए आपको जाना photoshop में ही पड़ेगा। तो यहाँ तक हमने सब कुछ कर दिया है। हैप्पी एनिवर्सरी, तो डिज़ाइन भी आपको अच्छा लग रहा है। <clears throat> अब हम क्या करेंगे, अब हमें करना है ये डाउनलोड। शेयर पे क्लिक करा, यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करा, पीएनजी की जगह जेपीजी क्लिक करा और ये डाउनलोड। तो यहाँ आपका डिज़ाइन ये हो गया डाउनलोड। अब हमें करना है इसको photoshop में प्रिंट, क्योंकि कमांड तो photoshop से ही जाएगा। canva क्या करता है, जो डिज़ाइन है उसको थोड़ा सा छोटा करता है। तो मैंने ए फोर सेलेक्ट कर लिया, ओपन पे क्लिक करा, यहाँ हम अपने डाउनलोड में जाएंगे, ये डिज़ाइन आ गया है। तो आप देख सकते हैं लुक काफ़ी अच्छा आ रहा है जो डिज़ाइन है, और कुछ ही स्टेप्स में डिज़ाइन बन गया। तो ये मैंने ए फोर पेज पर जब डिज़ाइन लेके गया तो मैंने देखा कि ये डिज़ाइन मेरा छोटा है, जो मैंने साइज़ लिया था एम एम में वो काफ़ी स्मॉल हो गया। तो थोड़ा सा ये प्रॉब्लम रहता है। आप चाहें तो डिज़ाइन को 300 रेजोल्यूशन लेके भी बना सकते हैं। तो अब आपको कमांड देने के लिए क्या करना है, इसको कंट्रोल टी करके मैं दोबारा से आपको एक बार बता देता हूँ। कंट्रोल टी करा, यहाँ पर माउस को ले जाकर राइट क्लिक करा, एम एम चूज़ करा और यहाँ साइज़ डाल देना। तो साइज़ जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था वही दोबारा बता देता हूँ। 209 एम एम विड्थ होता है और 96 एम एम ये होता है हाइट। तो ये हो गया आपका कप रेडी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बाकी का मैं सब्लिमेशन से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ, तो आप मुझसे जुड़िए, चैनल से जुड़े रहिएगा। Thank you.